हेलो फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स मैं हूं अंजलि, R.S.T KITCHEN channel में आप सभी का फिर से स्वागत है एक न्यू रेसिपी के साथ। तो फ्रेंड्स आज हम न्यू रेसिपी में बनाएंगे सूजी यानी कि रवे का मोदक, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी और बहुत ही आसान सा तरीका है फ्रेंड्स इसे बनाने के लिए। इसे बनाने के लिए हमें ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स का ज़रूरत भी नहीं पड़ता है फ्रेंड्स, और कुछ ही मिनटों में ये रेसिपी बन के रेडी हो जाता है। तो आप भी गणेश जी के लिए इस तरीके से सूजी का मोदक ज़रूर बनाइएगा और ज़रूर चढ़ाइएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना एंड हाँ फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नहीं होंगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो देखिए फ्रेंड्स, सूजी का मोदक बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे हमने बारीक वाला सूजी ले लिया है, यानी कि बारीक वाला रवा ले लिया है। और यहाँ पे देखिए हमने गैस को ऑन करके कढ़ाई रख दिया और कढ़ाई में डाला है हमने घी। घी को अच्छे से गर्म कर लिया है और जब घी अच्छे से गर्म हो जाएगा ना फ्रेंड्स, तब इसी में ऐड कर दे रवा। रवा यानी कि सूजी ही इसमें डाल देना है और सूजी डालने के बाद इसे हमें मिक्स करते रहना है। लगातार इसे चलाते हुए मीडियम टू लो फ्लेम पे अच्छे से भूनेंगे। धीमी आंच में इसलिए भूनेंगे फ्रेंड्स जो कि हमारा जो सूजी है ना वो अच्छे से पक भी जाएगा और कलर भी काफ़ी बढ़िया आएगा। तो इसलिए ध्यान रखें गैस का फ्लेम जो है वो मीडियम फ्लेम पे रखें या फिर मीडियम टू लो फ्लेम पे रखें। हाई फ्लेम पे करके बिल्कुल भी सूजी को ना भूनें। तो इसे हम तीन से चार मिनट तक भूनेंगे, क्योंकि जो मीडियम टू लो फ्लेम पे करे रहेंगे तो अच्छे से भुना जाएगा तीन से चार मिनट में। तो यहाँ पे देखिए मेरा तीन मिनट हो चुका है और काफ़ी बढ़िया से जो सूजी है ना वो भुन चुका है। तो मैंने क्या किया, इसमें शक्कर ऐड कर दिया है। शक्कर आप अपने क्वांटिटी के हिसाब से ही डालें, क्योंकि बहुत लोगों को मीठा ज़्यादा पसंद होता है और बहुत लोगों को मीठा कम पसंद होता है। इसके लिए फ्रेंड्स यहाँ पे अपने हिसाब से शक्कर डाल दें और फिर उसके बाद इसमें दूध ऐड कर दें। दूध यहाँ पे डालना बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि जो मोदक का टेस्ट है वो दूध से ही आता है। तो इसलिए यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स हमने दूध को डाल दिया और यहाँ पे आप चाहे तो गैस का फ्लेम थोड़ा सा हाई फ्लेम पे करके इसे मिक्स कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए लगातार इसी तरीके से मैंने चलाते गई और ये डो के फॉर्म में अपने आप हो गया। जब डो के फॉर्म में होने लगेगा तब इसी में फ्रेंड्स यहाँ पे दो बड़े चम्मच घी ऐड कर दे। घी से काफ़ी टेस्टी मोदक का टेस्ट रहता है, तो इसलिए यहाँ पे घी ऐड कर दे और इसे इस तरीके से मिक्स करते जाए। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स अच्छे से मेरा पककर हो चुका है। अब मैं क्या करूँगी, गैस को बंद कर दूँगी और इसे ठंडा होने के लिए रख दूँगी। तो मैं इसे निकाल लेती हूँ एक कटोरी में और जब ये ठंडा हो जाएगा फ्रेंड्स तब अब हम क्या करेंगे, मोदक वाला मोल्ट ले लेंगे और इसमें घी से ग्रीस करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमने ऑलरेडी पहले ही जो सूजी था उसमें घी ऐड किया है। तो इससे घी में मतलब जो बोलते हैं ना कि मोल्ट में घी लगा लो, वैसे नहीं भी करेंगे फिर भी चलेगा। आप डायरेक्टली यहाँ पे जो सूजी को हमने फ्राई किया था वो यहाँ पे डाल देंगे और इस तरीके से आप बीच में थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं, या तो नॉर्मली आप इसे मोदक के शेप में बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए फटाफट से हम इस तरीके से मोदक मोल्ड में डाल दिए हैं और हल्के हाथों से देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से हम हटाएंगे ना तो अपने आप बहुत ही बढ़िया से शेप आ जाता है। ये देखिए, तो यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए इस तरीके से हम मोदक को बना लेंगे। तो देख सकते हो फ्रेंड्स बनाने में काफ़ी इजी होता है। तो मैं इसी तरीके से सारे मोदक को बना लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे मैं तेल से ग्रीस नहीं कर रही हूँ मोदक मोल्ड, मैं डायरेक्टली यहाँ पे स्टफिंग्स को डालते जा रही हूँ और फटाफट से मोदक को बना ले रही हूँ। तो देख सकते हो इस तरीके से हम सारे मोदक को बनाएंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स हमने सारे मोदक को बना लिया है और देखने में भी काफ़ी टेस्टी दिखते हैं मोदक और खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं फ्रेंड्स। और हाँ, इससे आप 10 मिनट के अंदर फटाफट से मोदक को बना सकते हैं और गणपति बप्पा को ज़रूर चढ़ाइएगा। तो देख सकते हो फ्रेंड्स यहाँ पे मेरे मोदक तो बन ही गए हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। एंड हाँ फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और प्यारा सा कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि आज की वीडियो आपको कैसी लगी। तो देखिए कितना प्यारा सा मोदक बना है। आप भी इस तरीके से सूजी का मोदक ज़रूर बनाइएगा। अब हम आपसे मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय।